नमस्कार, इस वक्त मैं बिहार के दरभंगा जिला के कुशेश्वर स्थान विधानसभा क्षेत्र के सोहरबा घाट पे मौजूद हूँ। हमारे पीछे ये गाड़ी दिख रहा होगा, ट्रक, ये पुल के बीचों बीच गिरा हुआ है। हम आपको बताने के लिए यहाँ पर पहुँचे हैं। बहुत सारे मीडिया बंधु यहाँ आए होंगे और हमसे पहले लगभग सुबह आठ नौ के बीच की ये घटना है और इसके बाद से अभी शाम के पाँच बज चुका है। लगभग यहाँ हज़ारों मीडिया आए होंगे, बहुत सारे पत्रकार बंधु आए होंगे और सब यही दिखाने का प्रयास करेंगे कि कुशेश्वर स्थान में कितना विकास हुआ। क्यों नहीं दिखाएंगे भी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विकास की बात करते हैं, सुशासन बाबू विकास की बात करते हैं, वो विकास की तस्वीर आपके सामने है। और यहाँ ना तो नीतीश कुमार की गलती गलती है और न ही यहाँ यहाँ के स्थानीय विधायक की गलती है। मैं गलती दूंगा कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब विधानसभा उपचुनाव था और उसी समय अचानक उन्होंने इस पुल, इस सड़क का शिलान्यास किए थे, ऑनलाइन शिलान्यास। आपको बता दें, पटना से फीता कटा था और सीधे इस सड़क का शिलान्यास हुए थे। स्थानीय विधायक उस समय हुआ करते थे शशिभूषण हजारी, उनके सामने उनके समय में ही ये सड़क का शिलान्यास किया गया था। ये सड़क सती घाट से सीधे आपको कई जिला को जोड़ने वाली सड़क है और इसमें लगभग तीन चार जिला होते हुए सड़क गुजरती है। मैं चर्चा करने आया था इस पुल का। ये पुल इसलिए गिरा क्योंकि यहाँ का जो पथ निर्माण विभाग के जो अधिकारी हैं उनकी सबसे बड़ी लापरवाही है। उनके लापरवाही का खामियाजा कहीं ना कहीं ये पुल आज ध्वस्त हो चुका है। ये पुल धराशायी इसलिए हुआ है क्योंकि जब पथ निर्माण विभाग को ये पता था कि ये पुल का जो है ओवरसीट जो है वो कमज़ोर हो चुका है, ये पुल अब इस पर चढ़ने के लायक नहीं है। जैसा कि पहले आपको सेंडिंग दिखाया गया था, जहां पर शिलान्यास हुआ है वो शिलान्यास बोर्ड लगा हुआ है। ये पुल अभी, सड़क अभी नवनिर्मित है क्योंकि अभी निर्माण भी पूरी तरह से नहीं हुआ है। ये सड़क जब से 2021 में शिलान्यास हुआ, 2021 के बाद आज 2023 है और अभी तक ये काम इतना स्लो हो रहा है, इतना धीरे काम हुआ कि काम प्रगति पर नहीं होने के कारण आज ये पुल नीचे गिर गया है। ये पुल नीचे गिरने का तीन कारण मैंने आपको बता दिया। चौथा कारण ये है कि यहाँ के जो पथ निर्माण विभाग है, जब हमने उसको कॉल किया, उनके जो स्क्रूटनी इंजीनियर थे या बातचीत हुई तो उन्होंने कहा कि हमने पुल से पहले एक बैरिकेड लगाया था जिसमें हमने लिख दिया था कि पुल के ऊपर कोई भी जो वाहन है वो ना जाए, और ऐसे में ये वाहन ज़बरदस्ती लेकर गए थे और शायद यही कारण है कि ये पुल से नीचे गिर गए। अब इसमें पथ निर्माण विभाग के जो स्क्रूटनी इंजीनियर है वो कहाँ तक सही है, या फिर जो ट्रक वाला गलती किया है, जो आज गलती का खामियाजा यहाँ के आसपास के हज़ारों की आबादी को लोगों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा, ये गलती उनकी कितना है, इसमें हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले उस ओर जाएंगे और नाव से दिखाइए, तो तस्वीर दिखा दीजिए। ये पुल गिरने के बाद यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं अब नाव का सहारा लेने लगे हैं, क्योंकि एक मार्ग, एक ही मात्र ये रास्ता था, पुल सहारा था जिससे लोगों को गुजर बसर इधर से इधर गुजरना होता था। लेकिन यहाँ पर लापरवाही है पथ निर्माण विभाग का, जिनके जिन्होंने सबसे पहले पुल को निर्माण करना चाहिए, क्योंकि ये ब्रिटिश सरकार के द्वारा बनाया गया पुल था। और का ये भी एक कारण था कि पुल को बने हुए कई सदी बीत चुके थे और ऐसे में ये सड़क सड़क जो बन रहा था, पहले यहाँ से एक ब्रिकेज बनाना चाहिए था जो लोगों को आने जाने में दिक्कत ना हो, और पुल को पुल पर जो है बड़े बड़े वाहन जो जाते हैं उनको रोकना चाहिए था। अभी मैं बिल्कुल पुल के करीब पहुंच चुका हूं। ये जो तस्वीर आपको दिख रहा होगा, ये देखिए किस तरह से इसमें बालू पूरा लोड था इस ट्रक के अंदर, और ये ट्रक जो है भारी वजन होने के कारण ये ट्रक क्षतिग्रस्त हुआ और सीधे पुल बीच से ही टूटकर नीचे गिर गई। हालांकि इसमें सबसे बड़ी जो लापरवाही है वो पथ निर्माण विभाग का है। पथ निर्माण विभाग के जो पदाधिकारी है अमरिंदर ठाकुर, उनसे जब हमारी बातचीत हुई तो अमरिंदर जी ने सीधे तौर पर यह कह दिए, सीधे शब्द में कह दिए कि हमने भारी वाहन को वर्जित किया था, पहले से हमने रोक लगा दिया था। अमरिंदर जी जरा ये बता दीजिए कि आप अगर पहले से रोक लगाए थे तो यहाँ पर गार्ड का सुरक्षा कर्मी नहीं था, जब आप पहले से रोक लगा दिए तो फिर ये ट्रक इस पुल पर कैसे चढ़ गया, ये सबसे बड़ी सवाल है। और लगातार जो यहाँ कुशेश्वर स्थान विधानसभा के जितने भी जनता है यहाँ के, लगातार ये सवाल यहाँ पथ निर्माण विभाग की इतनी देरी क्यों और इतनी लापरवाही क्यों? आपको बता दें कि जिस सड़क का शिलान्यास 2021 में होता है, 2023 गुजरने के बाद भी वो सड़क आज तक आधा अधूरा पड़ा हुआ है। लगातार हम लोगों ने ये खबर दिखाया, लगातार हम लोगों ने इस खबर को कवरेज किया और अपने मीडिया के अलग अलग मीडिया के माध्यम से आप लोगों ने भी इस खबर को देखा होगा। इस सड़क की जो पहले दुर्दशा थी, जो पहले स्थिति था, आपने पहले देखा होगा लोकसभा चुनाव और जिस समय में खास करके विधानसभा का चुनाव था और उपचुनाव था, तब पूरे बिहार के जितने भी बड़े से बड़े राजनीतिक दल थे, सभी नेता और लगभग सभी प्रतिपक्ष के नेता यहाँ पहुँच चुके थे। तेजस्वी यादव यहाँ आए थे, तेज प्रताप यहाँ आए थे, नीतीश कुमार खुद यहाँ आए हुए थे और लगातार जितने भी विधायक मंत्री रहे होंगे लगभग सभी इसी रास्ते से गुजरे होंगे। लेकिन उनको तब ये विकास नहीं दिखा कि ये पुल का जल्द से जल्द निर्माण कराया जाए, ताकि आज जो लोगों को ये दिल दिक्कत झेलनी पड़ी है, वो देखिए लोग उस तरफ से नाव से जाने पर मजबूर है, लेकिन शाम होते नाव कौन चलाएगा? सवाल ये भी है कि जब शाम हो जाएगा, सूरज ढल जाएगा, तो नाव से लोग किस तरह पार होंगे? अंधेरे में नाव चलाना भी मुश्किल हो जाता है। ऐसे में सवाल ये होता है कि यहाँ के जो भी स्क्रूटनी इंजीनियर है, जो यहाँ के जय साहब हैं, जो भी इंजीनियर साहब हैं, मैं उनसे लगातार कहूँगा और अमरिंदर ठाकुर आपसे मैं विनती करूँगा कि एक बार जब आपको सब आपको पता चल गया होगा कि ये पुल धराशायी हो गया है, पुल गिर गया है, तो आपको अब तक आना चाहिए था और आगे वहाँ पर नो एंट्री का बोर्ड लगाना चाहिए था, जो अभी तक नहीं लगा है। ये सवाल आपसे कौन पूछेगा? अमरिंदर जी ने जब कहा कि हम वहाँ नो एंट्री का बोर्ड लगाए हैं, जबकि पता चला कि यहाँ के कुछ स्थानीय लोगों ने अपने खुद से बांस बल्ला लगाकर उसको घेर दिया है, इधर से भी और उधर से भी। यहाँ पर दो गार्ड है, मुझे दिख रहा है कि चौकीदार जो है नाव से वो रनिंग कर रहे हैं, शायद सुरक्षा को लेकर के आए होंगे या अनुमंडल के जो पुलिस पदाधिकारी है या अनुमंडल के जो पदाधिकारी है उनके द्वारा इनको भेजा गया होगा कि किसी भी लोगों को आसपास न जाने दिया जाए। अब इस ट्रक के अंदर जो ड्राइवर थे वो बचे या ना बचे इसका अभी तक कोई पता नहीं चला है। दो बाइक ये जानकारी मिली है कि इसके अंदर गिर गया है, हालांकि अंदर दब गया होगा, यहाँ पर ज़मीन है उसकी गहराई ज़्यादा है, लेकिन एक ही सवाल लोग कर रहा है कि अगर आप पहले इसकी व्यवस्था कर दिए होते, यहाँ से पहले अगर एक रनवे बना दिए होते, यहाँ से पहले एक रोडवेज तैयार कर दिए होते, तो शायद आज इस रोड से, इस पुल के ऊपर से इतनी बड़ी भारी वाहन ना गुजरता और इतना बड़ा घटना ना घटता। ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगा, कुछ लोग हैं उनसे बातचीत करने का प्रयास करेंगे और जानेंगे इस खबर को विस्तार से। धन्यवाद।